कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जो सच तो होती हैं, मगर उन पर यकीन करना मुश्किल होता है। आज हम आपको जिस सची घटना की पूरी कहानी बताने जा रहे हैं, वह भी एक ऐसी ही घटना थी। घटना कुछ यूँ थी कि एक महिला गायब हो जाती है और कुछ समय बाद मिल भी जाती है, मगर मिलती है 22 स्टिफिन में बंद 300 टुकड़ों में। जी हाँ, आपने सही सुना, एक महिला के 300 टुकड़े किये गए थे। ये महिला कोई मामूली महिला नहीं थी, बलकि इंडियन आर्मी के रिटायर्ड लेटनेंट करनल और शहर के जाने माने डॉक्टर की वाइफ थी। तो आखिर किसकी हिम्मत हुई रिटायर्ड लेटनेंट करनल की वाइफ की ये हालत करने की। ये पूरा केस क्या है और इस केस का खुलासा कैसे हुआ। चलिए जानते हैं सब कुछ वीडियो में आगे। यकीन मानिये जब आप कातिल और कतल की वजह के बारे में जानेंगे तो आप के लिए ये किसी जटके से कम नहीं होगा। लाश के टुकडे करने में इस्तिमाल किये गए हथियार के बारे में भी जानकर आप चौक जाएंगे। तो चलिए, बिना देरी के कहानी शुरू करते हैं। ओडीसा की राजधानी भुवनेश्वर में नया पल्ली नाम की जगह है। यही एक बड़े से बंगले में इंडियन आर्मी के रिटायर्ड लेटिनेंट करनल डॉक्टर सोमनाथ परीदा अपनी पतनी उशा श्री समल के साथ रहा करते थे। सोमनाथ परीदा ने 1970 में बतौर 2nd Lieutenant Indian Army जवाइन की थी। जबकि वो Lieutenant Colonel के पद पर रहते हुए 1994 में आर्मी से रिटायर हुए थे। आर्मी में वो बतौर डॉक्टर अपनी सेवाईं दे रहे थे। डॉक्टर सोमनाथ परीदा की गिंती आर्मी के बेस्ट सर्जन में की जात तो उन्होंने अपना खुद का क्लीनिक स्टार्ट कर लिया था। डॉक्टर सोमनाथ परीदा और उशा श्री समल के दो बच्चे थे। बेटा डॉक्टर बनने के बाद अमेरिका में सेटल हो गया था जबकि बेटी दुबई में सेटल हो गई थी। दोनों बच्चे दूर रहते थे, मगर फोन पर मां से जरूर बात होती रहती थी। बच्चों की बात ज्यादा तर अपनी मां से ही होती थी, क्योंकि सोमनाथ परीदा कुछ अलग ही मिजाज के थे। इन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था। इस कारण उनकी किसी से भी ज्यादा बनती नह यहां तक कि अपने बच्चों से भी उनके रिष्टे बहुत अच्छे नहीं थे, सामाजिक रूप से भी वो खुद को अलग धलग रखते थे, कहने को तो उनका घर एक बड़ा सा विला था, मगर उसमें इन दोनों के अलावा कोई नहीं रहता था, इनके यहां रिष्टेदा का आना जाना बहुत कम ही होता था, कुछ लोग तो सोमनाथ परीदा के बड़े से बंगले को भूतिया घर भी कहते थे, रुटीन के मताबिक सोमनाथ परीदा शाम के 6 बजे सो जाया करते थे, और सुबह 3 बजे जग जाया करते थे, खैर, यूं ही समय कट रहा था, और अब मोबाइल स्विच ओन रफ आता है, वह सोचता है कि माँ शायद कहीं बिजी होगी, इसलिए वो थोड़ी देर बाद फोन करता है, मगर मोबाइल अभी स्विच ओन रफ ही आता है, अगले दिन वो फिर से माँ के नंबर पर फोन करता है, यह सोचता है, एसे में अब बेटे क इतना सुनने के बाद वो दुबई में रह रही अपनी बेहन के पास फोन कर मा के बारे में पूछता है। अब धक हार कर बेटा भूवनेश्वर में ही रह रहे अपने मामा के पास यानी सोमनात परिदा की पतनी उशाश्री समल के भाई रंजन समल के पास फोन करता है। मगर अंदर से कोई जवाब नहीं आता है। जब ये लोग दर्वाजे को नौक करने जारी ही रहते हैं तो काफी देर बाद दर्वाजे की बजाए बगल की एक छोटी सी खिड़की खुलती है। जहां से सोमनाथ परीदा इन दोनों से बातें करते हैं, उशाश्री के बारे में पूछे जाने पर सोमनाथ परीदा कहते हैं कि वो तो अपनी बेटी के पास दुबई गई है। इस पर रंजन अपने जीजा सोमनाथ परीदा से कहता है कि आप छूट बोल रहे हैं, वो दुबई नहीं गई है। आप पहल, दर्वाजा खोलिए, फिर हम बात करेंगे। इतना सुनते ही सोमनाथ परीदा उन लोगों पर भी चिलाने लगता है और खिड़की भी बंद करके अंदर बैठ जाता है। इसके बाद बाहर खड़े लोग काफी देर तक दर्वाजा पीटते हैं, मगर दर्वाजा नहीं खुलता है। अब रंजन किसी तरह एक खिड़क पहुँच जाता है और अंदर देखने की कोशिश करता है। खिड़की पर खड़े होते ही उसे दुरगंध महसूस होती है। अब रंजन को समझ आने लगता है कि जरूर दाल में कुछ काला है। इसलिए अब वो बिना समय गवाएं पास के ही नया पल्ली पुलिस स्टेशन जला जाता है और पुलिस वालों को उशाश्री के गायब होने तथा सोमनाथ परीदा की हरकतों के बारे में पूरी बात सुनकर पुलिस तुरंध सोमनाथ परीदा के घर पर पहुँचती है और वह भी दरवाजा खुलवाने की कोशिश करती है। पुलिस वालों के लाख कह इसलिए पुलिस वाले ये समझने की कोशिश करने लगते हैं कि आखिर ये दुर्गंध कहां से आ रही है। इसलिए पुलिस वाले उन बकसों को खोल कर देखते हैं तो वो चौक जाते हैं। टिफिन के खुलते ही सभी के होश उड़ जाते हैं। अचानक एक दिन उशाश्री ने अपना सर जमीन पर पटकना शुरू कर दिया और उसने इतनी देर तक अपना सिर पटका कि उसकी मौध हो गई। मरने से पहले उसने मुझसे कहा था कि मेरे मरने के बाद मेरा अंतिम संसकार शिरडी में करना उशा की इच्छा अनुसार उसे ऐसे ही शिरडी ले जाना मेरे लिए संभव नहीं था। इसलिए मैंने लाश के टुकडे करके टिफिन में बंद कर दिये ताकि मैं एक एक करके उन टिफिन को शिरडी ले जाऊ और वहां उशा का अंतिम संसकार कर दो। ये दावा अपने आप में ही बहुत अजीब था कि आखिर कोई कैसे खुद ही अपना सिर पटक कर मर सकता है। ये बड़े से टेबल पर अच्छे से सजा कर रखा हुआ था और उसे ऐसे ढख कर रखा हुआ था कि किसी को भी पता न चले। सिर काफी हद तक सड़ चुका था। यहां तक की सर की सकिन और बाल भी अलग हो रहे थे। हालांकि बदबू कम थी क्योंकि बदबू छिपाने के लिए सोमनाथ ने एक खास केमिकल का उपयोग किया था। कटे हुए सिर को टेबल पर रखने की बजाए जब पुलिस वालोंने सोमनाथ परीदा से पूछी तो उसने जो दावा किया वो बेहद ही हैरान करने वाला था। सोमनाथ के मताबिक वो हर रोज घंटों उस टेबल के सामने बैठ कर अपनी पतनी उशा के कटे सिर से बातें किया करता था। भले ही सोमनाथ परीदा ने आत्महत्या वाली कहानी पुलिस को बताई थी मगर पुलिस इस कहानी पर यकीन नहीं करती है और मामले की तह तक जाने के लिए अपनी जाच का दाइरा बढ़ाते हुए पूरे घर में बारीकी से सर्ज करना शुरू कर देती है। साथ ही सोमनाथ परीदा से भी सختी से पूच ताच का सिलसला शुरू होता है और उस पूच ताच में जो खुलासा होता है वह बेहद ही हैरान करने वाला होता है। पुलिस पूछताच में खुलासा होता है कि उशा श्री ने आत्महत्या नहीं की थी, बलकि किसी बात को लेकर बीते 3 जून 2013 को सोमनाथ परीदा और उशा की नड़ाई हुई थी. इसी लड़ाई के दौरान सोमनाथ ने अपने पास मौजूद स्टील के टोर्च से अपनी पत्नी के सर पर जोरदार वार किया. ये बार इतना जोरदार था कि उशा वहीं पर गिर गई और बेहोश हो गई पत्नी के बेहोश होने के बावजूद सोमनात परीदा का गुस्सा शांत नहीं हुआ बलकि उशा की जान लेकर ही सोमनात का गुस्सा खत्म हुआ सोमनाथ के मुताबिक उशा के मरने के बाद लाश को छुपाना उसके लिए बड़ी चुनौती थी इसलिए पहले तो उसने एक कमरे में लाश को रख कर कमरा बंद कर दिया और अगले दिन जब मेड काम करने आई तो उसे तुरंथ ही नौकरी से निकाल कर फिर कभी ना आने के लिए कह दिया इसके बाद सोमनाथ परिदा बगल की एक दुकान गया जहां से उसने दो-तीन टिफिन खरीदी और फिर लाश के टुकडे करने शुरू कर दिये पहले दिन उसने लाश के कुछ टुकडे किये और उन्हें टिफिन में भर दिया इस तरह वो हर रोज एक नई दुकान से दो-तीन टिफिन खरीदता था ताकि किसी को शक न हो वो रोज टिफिन खरीद कर लाता था और उसी हिसाब से लाश के टुकडे करके टिफिन में रख देता था, फिर उन टिफिन को अपने बड़े से बकसे में रख देता था, सोमनाथ परिदा ऐसा तब तक करता है जब तक कि उशा पूरी तरह टुकडों में नहीं बढ़ जाती है लाश की बदबू बाहर न पहले इसलिए सोमनाथ परिदा मार्केट से बड़ी मात्रा में बदबू छुपाने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले केमिकल भी खरीद कर लाता है इसके अलावा वो घर में फिनाईल का भी छिड़काव करता था ताकि बाहर बदबू न जाए जैसा कि वीडियो की शुरुआत में हमने बताया कि सोमनाथ परिदा एक जाने माने सरजन थे इसलिए उन्हें Human Anatomy के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी थी इस कारण उन्हें लाश के टुकडे करने में कोई परिशानी नहीं हुई और उसने लाश के टुकडे करने के लिए बड़ी आरी या किसी तरह के बड़े हथियार का भी इस्तिमाल नहीं किया बलकि ओन परिशन में इस्तिमाल होने वाली कैंची छुरी इत्यादी से ही सोमनाथ परिदा ने पत्नी उशा श्री के 300 टुकडे कर दिये पुलिस जांच में खुलासा हुआ कि हर टुकडे की लंबाई लगभग 6 इंच के आस पास थी पुलिस ने ये तो पता लगा लिया था कि उशा की हत्या किसने की है मगर हत्या का मोटिव क्या था ये अब तक पता नहीं चल पाया था इसलिए अब पुलिस हत्या के उद्देश्य का पता लगाने में जुट जाती है जाँच परताल के दौरान खुलासा होता है कि सोमनाथ परिदा की पत्नी उशा को शक था कि सोमनाथ का चक्कर उसके ही क्लीनिक में काम करने वाली एक लड़की के साथ चल रहा है इस बात को लेकर अक्सर सोमनाथ परिदा और उशा के बीच लड़ाईयां होती थी 3 जून 2013 को भी इसी बात को लेकर ही दोनों में लड़ाई होई थी और बात इतनी बढ़ गई कि सोमनाथ परिदा ने उशा के सर पर पास नहीं रखे टॉर्च से वार कर दिया और फिर उसकी जान ही ले ली सोमनाथ परिदा के इस खुलासे के बाद बाईस पून 2013 को उसे गिरफतार करते हुए जेल भीच दिया जाता है हत्या तथा सबूत मिटाने के धाराओं के तहद सोमनाथ परिदा पर मामले दर्ज किये जाते हैं और केस की सुनवाई खुर्दा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में शुरू होती है सुनवाई के दौरान सोमनाथ परिदा का बेटा और बेटी भी अमरीका और दुबई से वापस आते हैं तथा अपने पिता के खिलाफ भी कोर्ट में गवाही देते हैं बेटा बेटी द्वारा दी गवाही तथा पुलिस द्वारा जुटाए गए सबूतों से साफ हो जाता है कि सोमनाथ परिदा ने ही अपनी पतनी की हत्या की और फिर उसके शव को 300 टुकडों में काट कर टिफिन में रख दिया इस तरह उशा श्री की हत्या का दोशी करार देते हुए खुर्दा डिस्ट्रिक्ट एंट सेशन कोर्ट द्वारा सोमनाथ परिदा को 25 फरवरी 2020 को उम्र कैद की सजा सुनाई जाती है साथ ही उस पर 5000 रुपे का फाइन भी लगाया जाता है फिलहाल सोमनाथ परिदा की उपर 80 साल है और वो भुवनेश्वर के पास मौजूद जार पाड़ा जेल में अपने सनक की सजा काट रहा है पूरी जांच परताल के दौरान ये भी खुलासा होता है कि वो रात में अकसर अपनी पतनी के शव के टुकडे करता था जबकि दिन भर क्लीनिक में बिजी रहता था और क्लीनिक में बिलकुल नॉर्मल बहेव करता था यहां तक की पतनी की हत्या के बाद उसने क्लीनिक में बड़ी धून धाम से अपना बिर्थडे भी सेलिब्रेट किया था दोस्तों कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लायक करते हुए शेयर भी करें ताकि बाकी लोग भी इस खौफनाक कहानी के बारे में जान सकें अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर ओन कर लें मिलते हैं क्राइम की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही एक और सच्ची कहानी के साथ अगले वीडियो में धन्यवाद